प्रोसेस अगर असी टाइमली कम्प्लीट कर दे जावांगे ता चाहे के थोड़ी वेट है पर उस तो बाद जदो साड़ा वीजा लग दा ता टेट सारी चंगी ऑपरचुनिटी साड़े फ्यूचर नो ब्राइट करन लिए साड़ा इंतजार कारीया हों दिया ने जबाद तो बहुत सारे जड़े तो आडे सवाल आए हो इने आज उना सवालां दे जवाब इस वीडियो दे वी जरूर शामिल राएट चाहे के प्रोसेस नो लेके हों चाहे के अगो आईट वन्टी नो लेके सही औप्शन लेक्षिन नो लेके हों जो एउड़ी तुसी त्य बहुत बहुत स्वागत है मैं साश्रीकार शाश्रीकार शो नविगेटर ओवर सीज और बीना गोल मैं जिनादा गए तकरीबन स्टाइस सालां दा एक्सपिरियेंस है हो टेर सारे सुडेंट्स प्रोफाइल दो पर कम किता है कई कंट्रीज विच डील कार देने से स्टेडी व बाकी कंट्री जैनल वी कंपैरिजन कर दे होग देखिए ता इज़ा ग्राफ जड़ा चॉइस पॉइंट अफ्य तो उसी तरा नल हाई ही चाल रहे है यूएस से दा सो किस तरा नल लग कर दे यूएस से अपने आपनों बाकी कंट्री से और किस तरा ने चंगी उप्षिंस और फ्यूचर दे भी चंगी opportunities मिल दिया ने अगर कोई student अच्छी options देना अग्गे बाद है हजो देखो जिर स्टुडेंट सी युएस जाम देया ना बड़ा particular student है बड़ा focused student है पढ़न वाला student है अज भी पेरेंट साय हो सी हुना थे बेटे नो मैं नर्सिंग पे जैसी तो एंड हाफ यह पढ़दे हुए ते वो focus student है जिना ने बिल्कुल पढ़ाई वधिया तरीक्ये नाल का दिनी है युएस दे बेनिफिट की है एक ते स्टेम प्रोग्राम वाले बच्चे जान जड़ा मैं हमेशा एंकरेज करूंगी जनाने science, technology, engineering, math लेना क्योंकि उन्हान पोस्टडी work permit 36 मंस ता मिलगा है तिन साल दा मिलगा है और technology या health दे जड़े प्रोग्राम्स है उनना दे विचे 100% job मिल दे जॉब युएस दे विचे सारे नो मिलेगी पर जड़े ए प्रोग्राम्स है इनना दे विचे को पोस्टडी work permit लंबा मिलन करके student को बहुत टाइम है सेटलमेंटी option देखन वस्ते जो सेटल होना चांदे है और बहुत सारे बच्चे एक इंटरनेशनल एक्सपोजर लेना चांदे है उननों सेटलमेंट तो कोई मतलब नहीं है ओ एक अच्छी उनिवस्टी पढ़के बहार मतलब इंडिया वापस आना चांदे कल परसों भी मै इकते स्टूडेंट नो एक बैनिफिट है कि सेम डे वीजा है इदे विचे एनिकी वीजा लॉज हो या मिन्ने बार रिजल्ट आएगा दो मिन्ने बार रिजल्ट आएगा खाली इस ताइम थोड़ा जाएक श्रगल है डेट लैंच वह मिल जन दी है नेक्स्ट इदे विचे जीड़ी बैनिफिट है कि बच्चे दा बहुत कट पैसा खर्च अंदे वीजा तो पहले अमबैसी फीज सेविस फीज या छोटी मोटी कोई आई ट्वेंटी दा मैं ख्याल चाली पंजा ती चाली हजार का सारा खर्चा बच्चे दान दा है ते उस प्रोसेस है और बहुत एक लेंथी प्रोसेस है और जाद वीजा रिजेक्ट हो जन्द है तिन तीन मिन्न होना दी फीज वापस आननों लग जन्द है फिर करन्सी एक्स्चेंज दा लास यूएस दे विचे ए कि तो आदा सेम डे रिजल्ट है विद मिनिमूम फीज बस स्ट वीजा जड़ा एक बच्चे दा चाहिए इंग्लिश होए ना होए ड़संट मैटर इंग्लिश होएगी अच्छी होएगी तोड़ा कॉंफिदेंस जादा होएगा ज़त उसी कोई सैट या जी आरी जीमेट किते होएगा स्कॉलर्शिप हंड़ परसंट भी मिल दिया स्टू आठेश स्टाप बास पूरी त्यारी करोंदा है बस बच्चे जना कॉंफिदेंस होना चाहिए जदा किसे ना किसे ना घलबात अरामनाल करना टाइम आ पता होना जाहिए जड़ा भी स्टूटन्ट गलबात अरामनाल कर सकता है कि मुनिकेशन स्किल ठीक है इंग्लिश बहुत अच्छे टिप्स है स्टूदेंट्स वस्ते है उनना देविच कोई फंड रहने की बहुत पुराने चाहिए एक दिन पुराने फंड भी दिखा दो फिर भी कोई प्राब्लम नहीं है लेकिन सब तो इमेडियेट सब तो क्विक वीज है सेप्टमबर इंटेक है उनना देड्लाइन आ रही हैं मार्च विच सारी अच्छी उनिवर्स्टियां देड्लाइन खत्म हो जानी है देन यू विल नाट अबल तो गेट ए चांस तो यह मार्च बढ़ा ही जड़ा आनवला टाइम है पनू बढ़ा क्रूशिल टाइम है यह दे विच्छ तुसी लास्ट टाइम है अप्लाई करना और जिननी पहले अप्लाई कर लोगे उन नहीं तो नो स्कॉलर्शिप चांसेज जादा मिलाने जी बिल्कुल सो जिमें के मैम ने दसे हैं देखो ए कई पॉइंट्स ने जिननते तुसी फोकस जरूर करना है सो सब तो पहला ता जड़ा फोकस करना है कि तुसी किते डेडलाइन होना टपा दो सो मार्च तक तुसी अच्छी उनिवर्सिटीज अच्छे ओप्शन्स अनाल अगर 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 बदना चांदे हो ता जरूर टाइमली जड़ा है अगर कोई डाउट है तो जड़ा नंबर डिस्प्ले है इस ओपर कॉल करके तु अगर स्कॉलर्शिब्स अफाइदा लेना चांदे ने चंगी ऑप्शन्स अफाइदा लेना चांदे ने टाइमली देखो असी बार बार फोकस का रहे हैं मार्च जड़ा है मार्च विच डेडलाइन है अच्छी ऑप्शन्स अगुस्त बाद खतम हो जानगी है तो जरूर इस ताइम दा फाइदा लो सही डिसीजन लो ते अगों वियसी तुआ डेली इसी तरा नाल होर इंफरमेटी वीडियो जाके आंदे रमागे फिलहार ली सानुद्यो जी इजाज़त थैंक यू सुमाज थैंक यू